त्वयि निष्तिष्ठतु नित्यदा भक्तिश्च नियता वीरा भावो नान्यत्र गच्छतु। प्रभो, आपके चरण कमलों में मेरा स्नेह बना रहे, आपके चरण कमलों के प्रति मेरे हृदय में भाव निरंतर बना रहे और कभी वो स्खलित न हो। भक्तिश्च नियता वीरा, मैं आपकी सनातन भक्ति के इस कार्य में लगा रहूँ और मैं केवल नित्य सेवा की कामना करता हूँ। स्नेहो में परमो राजन त्वयि तिष्ठतु नित्यदा। आपके प्रति स्नेह हो, आपके प्रति भक्ति हो और आपके प्रति भाव हो। तो प्रत्येक साधक को चाहिए कि वो अपने भक्ति के जीवन में इस प्रकार की संकल्पना करे कि हम भगवान के चरण कमलों के प्रति इस प्रकार का स्नेह, अपने हृदय में उनके प्रति भाव और अपने दैनिक जीवन में सतत भक्ति और श्रद्धा के साथ सेवा करते रहें। फिर हनुमान जी ने दूसरी कामना व्यक्त की और ये प्रार्थनाएँ बहुत महत्वपूर्ण हैं क्योंकि प्रभु रामचंद्र जी अपनी संपूर्ण लीला होने के पश्चात हनुमान जी से प्रश्न पूछ रहे हैं तो हनुमान जी के हृदय के अंतःकरण का भाव इसमें प्रकट हो रहा है। जावत राम कथा वीरा चरिष्यति महीतले तावत तावत शरीरे वश्यंसु प्राणान मम स प्राण मम न संशय। कहते हैं जब तक राम कथा पूरे ब्रह्मांड में चलती रहे, जब तक राम कथा की सरिता चलती रहे, यावत राम कथा वीरा चरिष्यति महितले, इस धरती में जब तक राम कथा हो तावत शरीरे वत्संतु। तो मेरी इच्छा है कि मैं तब तक इस शरीर में रहूँ और सेवा करूँ। प्राण मम, प्राण मम न संशय। तो कहते हैं कि मैं क्यों इस शरीर में तब तक रहना चाहता हूँ, क्योंकि इस बात में कोई संदेह नहीं कि ऐसी राम कथा ही मेरे लिए वास्तव में प्राण है।
तो हनुमान जी राम कथा को अपना प्राण मान के चल रहे हैं। प्राण मम न संशय। इसलिए प्रभु रामचंद्र जी की लीलाओं के श्रवण, कीर्तन और चर्चा में जो आनंद ले, वो वास्तव में हनुमान जी को बहुत संतुष्ट करता है, क्योंकि हनुमान जी के जीवन का प्राण वास्तव में यही है। तावत शरीरे वशंतु प्राण मम न संशय। इसमें कोई दो राय नहीं, दो मत नहीं। एकैकस्य उपकारस्य प्राणं दास्यामि ते कपे, शेषस्यैक उपकाराणां भवानो ऋणिनो वयम्। इसके उत्तर में प्रभु रामचंद्र जी कहते हैं, आपने जीवन पर्यंत मेरे लिए जो जो सेवा की और जिस प्रकार आपने हमारी लीला में इतना सक्रिय हस्तक्षेप किया और योगदान दिया, एकैकस्य उपकारस्य, आपने जो कुछ एक एक छोटे से छोटे से लेकर बड़े से बड़ा उपकार हमारे लिए किया, उस उपकार के प्रत्युत्तर में, प्रतिस-, प्रतिसाद में मैं आपको क्या दे सकता हूं? प्राणान दास्यामि हे कपे, आपकी हर सेवा के बदले में मैं अपने प्राण को त्यागूं, फिर भी मैं उस उपकार को पूर्ण नहीं कर पाऊंगा। शेषस्य इह उपकाराणाम, आपने मैं जीवन भर जो सेवा की उसके बदले में मैं प्राण भी दे दूं, वो भी पर्याप्त नहीं। अब ये सब संपूर्ण लीला समाप्त होने के पश्चात अब मैं जब वापस अपने धाम चला जाऊं और आप अपनी यहाँ लीला करते चले रहोगे, और आपके इस लीला के लीला प्रसारण के दौरान जब आप मेरी और अधिक सेवा करोगे, भवानो ऋणिनो वयम, तब फिर मैं तो इतना ऋणी बन जाऊंगा कि मुझे समझ में नहीं आता कि मैं किस प्रकार आपके उस ऋण को चुका सकूं। अर्थात मैं सनातन काल के लिए अपने हृदय में आपके प्रति कृतज्ञता का भाव लेके चलूंगा, मैं आपका दास बन के चलूंगा। इस प्रकार रामचंद्र जी हनुमान जी के प्रति अपने हृदय के भाव व्यक्त करते हैं। भगवान भक्त वत्सल हैं, शरणागत वत्सल हैं। जब कोई भी भक्त भगवान कितनी प्रेम से सेवा करे तो भगवान उस भक्त की सेवा के प्रति अत्यंत ऋणी हो जाते हैं। ये भक्ति की शक्ति है और ऐसे दास्य प्रेम की पराकाष्ठा हनुमान जी प्रस्तुत करते हैं अपने जीवन की लीलाओं से। तो जब रामचंद्र जी का जन्म हुआ, उस समय जो पायस प्रसाद दशरथ महाराज ने अपनी रानियों को दिया, उसमें से एक छोटा सा भाग वायुदेव उठा के लेके आए और अंजना नाम की एक महिला थी जो वास्तव में स्वर्ग से थी, लेकिन यहाँ पर वानर योनि में आई थी और उनको वो वायुदेव ने आके पिला दिया। और तब केसरी राज, जो कि एक बहुत बड़े वानर थे, उनके माध्यम से जो पुत्र जन्म हुआ, उनका नाम हुआ हनुमान जी। तो इसलिए हनुमान जी को वायु पुत्र माना गया है, क्योंकि वायु के हस्ताक्षेप से वास्तव में ये जन्म संभव हो पाया। हनुमान जी का जन्म होते ही वो तुरंत भूखे ऊपर देखे आसमान में अब सूर्यमंडल के चमकते हुए लालिमा को देखकर उनका ध्यान आकर्षित हुआ। हनुमान जी देखकर सोचे, बड़ी भूख लगी है। अपनी माता अंजना को देखकर कहते हैं, आप मुझे मुझे कुछ खिलाइए। और बिना वो कुछ बोले, हनुमान जी जैसे ही वो उस लाल रंग के चमकते हुए सूर्य नारायण को देखे, भूख से पीड़ित आकर्षित होकर सीधा छलांग लगाए और छलांग लगाकर भागने लगे, उड़ने लगे सीधे सूर्य की ओर। सूर्यदेव जो कि बड़े प्रतापी शक्तिशाली व्यक्तित्व हैं, उन्होंने दूर से आते हुए इस नन्हे से बालक को देखा। सूर्यदेव ने आरंभ में इस बात को अधिक महत्व नहीं दिया। उनको लगा कोई बच्चा आ रहा है, कहाँ तक आएगा देखते हैं। लेकिन फिर देखा कि इस बच्चे के नेत्र के अंदर जो तीव्रता थी वो कोई सामान्य नहीं थी। और सूर्यदेव हृदय के अंतःकरण में समझ गए, ये बच्चा तो मुझे ग्रस्त कर जाएगा, आक्रमण करने आ रहा है। तुरंत उन्होंने इंद्रदेव को पुकारा। इंद्र वहीं पर ऐरावत पर सवार होकर आ गए। ऐरावत पर सवार होकर जब आए और जब हनुमान जी की दृष्टि ऐरावत के ऊपर गई तो हनुमान जी आकर्षित हो गए, सोचे अरे ये लाल से अच्छा तो सफेद सेब है। और सफेद वर्ण के ऐरावत को देखकर हनुमान जी अपनी दिशा बदल डाले और फिर ऐरावत को ग्रस्त करने जा रहे थे। इंद्रदेव ने आक्रमण किया अपने वज्र से। वज्र उनके इस ठोड़ी पर लगी और फिर अचेत होकर हनुमान जी गिरे। केसरी राज, वायुदेव दोनों बड़े क्रोधित हुए। पूरे ब्रह्मांड के वायु को खींच लिया। सारे देवतागण वहाँ आकर केसरी राज को संतुष्ट करने का प्रयास किया और उन्होंने कहा, हम सभी अपनी शक्तियाँ इस बालक को देंगे। और सभी देवताओं ने मिलकर हनुमान जी के अंदर अपनी संपूर्ण समुचित वरदान देते हुए उनको अत्यंत शक्तिशाली बना दिया। लेकिन समस्या यह थी कि हनुमान जी बालपन में इतने शक्तिशाली हो गए कि वहाँ किसी कोई इनको नियंत्रित नहीं कर पा रहा था। कभी ऋषि मुनि के आश्रम में जाकर उत्पात मचाना, कहीं पर उछाल कूद मारना, वृक्षों के ऊपर से कूद जाना। ऋषि मुनिगण परेशान थे, सभी लोग केसरी राज के पास आकर बोले कि भाई अपने पुत्र को संभालो, जब तक हम इनके शक्ति को खींचेंगे नहीं तब तक ये उत्पात मचाता रहेगा। तब इस प्रकार की योजना बनाई गई कि जब तक उनको आवश्यक न हो तब तक वो अपनी शक्तियों को भूल जाएँगे। और इस प्रकार वो सारी शक्तियाँ हनुमान जी के अंदर होते हुए भी वो उन शक्तियों को भूल गए। और तब ये बताया गया कि जिस समय उनको प्रभु की सेवा में इसका प्रयोग करना होगा उस दिन इनको फिर इसका स्मरण कराया जाएगा। तो इस प्रकार हनुमान जी अपनी सारी शक्तियों को भूल गए, शांत भाव में आ गए। और वर्णन आता है कि एक दिन नारद मुनि भी उनको भेंट करने के लिए आए और जब नारद मुनि आए तो हनुमान जी विचार कर रहे थे कि हम चाहते हैं कि नारद मुनि हमारे संपूर्ण घर के कोने कोने में जाकर अपने चरण कमलों का स्पर्श दे। तो नारद मुनि जैसे आए तो हनुमान जी ने नारद मुनि के सामने प्रणाम किया और कहा कि ऋषिवर बताइए कोई सेवा। उस समय नारद मुनि ने कहा कि अरे हनुमान जी, हमने सुना है कि आप तो विविध प्रकार के विद्याओं में पारंगत हो, सुना है कि संगीत में भी आप बड़ा श्रेष्ठ ज्ञान रखते हो, थोड़ा कुछ राग सुनाइए, संगीत व्यक्त कीजिए।
तो हनुमान जी बैठ गए और पूरा आसन लगाकर राग तान दिए। इतना ज़बरदस्त राग गा रहे थे। नारद मुनि उस राग को सुनते सुनते अपनी वीणा को एक पत्थर पर रखे और पत्थर पर रखकर वो आँखें बंद करके ध्यान मग्न हो गए हनुमान जी के उस राग को सुनने में। अब हुआ यूँ कि हनुमान जी के राग की इतनी शक्ति थी कि इतने भाव विभोर होकर जो कीर्तन कर रहे थे, पाषाण भी पिघल गया। पिघलकर नारद मुनि की वीणा उस पिघले हुए पाषाण में तैरने लगी। और तब अचानक हनुमान जी ने अपना गाना बंद किया। वो पत्थर जो पिघला हुआ था, अब वापस पाषाण बन गया, स्थूल बन गया, लेकिन इस चक्कर में नारद मुनि का वीणा उसमें अटक गया। तो नारद मुनि घबरा गए। नारद मुनि भी भाव से जब बाहर आए, देखा, राग तो बड़ा आनंदित था, लेकिन वीणा का क्या होगा? तो हनुमान जी को देखकर बोले, देखो मेरा वीणा अटक गया, आपके सुंदर संगीत के अंतर्गत फिर गाओ, जिससे पिघलाओ, फिर मैं उठाऊँगा इसको। हनुमान जी बोले, नहीं गाऊँगा, हम तो आपके वीणा को रखेंगे और उनकी पूजा करेंगे। नारद मुनि बोले, अरे बिना वीणा के तो मैं निकल ही नहीं पाऊँगा, मैं किस तरह भ्रमण करूँगा? हनुमान जी ने कहा, नहीं, हम तो नहीं गाएँगे। और ऐसा कहा तो नारद मुनि उनके पास आए, हनुमान जी दूर भगे और वो भागते चले गए नारद मुनि उनके पीछे पीछे, और हनुमान जी ने उन्हें अपने संपूर्ण घर के कोने कोने में लेके गए, जिससे नारद मुनि के चरणों का रज हनुमान जी के संपूर्ण घर पर पड़े। अर्थात उस अवस्था में भी वो निरंतर यही संकल्पना करते थे कि कैसे साधुओं के चरणों का रज हम प्राप्त कर सकें। फिर मानकर हनुमान जी संगीत किए, पाषाण पिघला और फिर नारद मुनि संतुष्ट हुए अपने वीणा को प्राप्त करके। तो वर्णन आता है कि नारद मुनि इतने शक्तिशाली व्यक्तित्व हैं और हनुमान जी उनसे इस प्रकार की शक्ति का प्रदर्शन उनके साथ, उनके सामने प्रस्तुत किए। ये हनुमान जी की शक्ति का स्रोत तो हम समझते हैं, लेकिन इतने शक्तिशाली व्यक्ति जिनको 33 कोटि देवताओं ने विभिन्न प्रकार के वरदान देकर सशक्त बनाया था, ऐसे हनुमान जी सुग्रीव जैसे वानर के अधीन रहकर मंत्री क्यों बने?
क्योंकि इस जगत में देखा गया है कि जो सर्वाधिक शक्तिशाली व्यक्ति होता है उसे ही नेता बनाया जाता है, उसे ही स्वामी बनाया जाता है, उसे ही हर प्रकार का बल दिया जाता है। ऐसे शक्तिशाली व्यक्तियों का दूसरों के ऊपर निर्णय का अंतिम चयन होता है और वो अपनी इच्छानुसार दूसरों को निर्देश दे पाते हैं। लेकिन हनुमान जी इतने शक्तिशाली होते हुए भी वानरों के राजा नहीं बने, वानर राज सुग्रीव बने और हनुमान जी उनके दास के रूप में मंत्री बने। ये कैसे? तो पुराणों में इसका वर्णन आता है। एक बहुत महान ऋषि थे जिनका नाम था उग्र तपस, और उग्र तपस बड़ी भीषण तपस्या कर रहे थे। और जब बहुत भीषण तपस्या कर रहे थे तो उस समय एक दूसरे व्यक्ति वहाँ आए जिनका नाम था कुष्मांड। और चलते चलते कुष्मांड ऋषि का गलती से पैर उग्र तपस जी के ऊपर लग गया। तो उग्र तपस बड़े क्रोधित होकर कुष्मांड जी के ऊपर उन्होंने आरोप लगाया, अभिश्राप दिया कि कल सूर्य उदय जैसे होगा, सूर्योदय के साथ ही तुम्हारा नाश निश्चित है, तुम्हारी मृत्यु निश्चित है। अब उन्होंने अभिश्राप तो दे दिया, लेकिन वो जानते नहीं थे कि ऋषि कुष्मांड की एक पत्नी थी और वो पत्नी इतनी पतिव्रता नारी थी कि उन्होंने कहा, अगर आपने इस प्रकार का अभिश्राप दिया कि सूर्योदय होने पर मेरे पति की मृत्यु होगी, तो मैं देखती हूँ कि मैं अपनी पतिव्रता की शक्ति से सूर्य के चलते हुए कदमों को रोक दूँगी, सूर्य के रथ पर ब्रेक लगा दूँगी और मेरी पतिव्रता की कसम कल सूर्योदय नहीं होगा। अब उनकी पतिव्रता की इतनी शक्ति थी कि ऊपर आसमान में सूर्यदेव अपने रथ पर आरूढ़ होकर चल रहे थे, अचानक उनका रथ रुक गया और सूर्यदेव के जो सारथी थे जिनका नाम था अरुणस, सूर्यदेव को देखकर पूछते हैं अचानक, ये हमारा रथ तो कभी रुकता ही नहीं, क्योंकि अपने रथ में तो ब्रेक ही नहीं, हम तो कभी रुकते ही नहीं, ये कैसे रुक गया?
तो उस समय सूर्यदेव उनको उत्तर दिए कि देखो, नीचे पृथ्वी पर कुछ समस्या चल रही है, दो लोगों के कलह के कारण एक अभिश्राप हुआ है, जिसके कारण हमको कुछ रुकना पड़ेगा। तो अरुणास ने कहा, अच्छा, कितने समय के लिए रुकना होगा? बोले, कुछ अनिश्चित काल के लिए, कह तो नहीं सकते, लेकिन देखते हैं क्या होता है। और ऐसी अवस्था में अरुणस ने कहा, अगर ऐसी बात है तो मैं भी थोड़ा छुट्टी लेके आता हूं। तो सूर्यदेव ने कहा, ठीक है। अरुणस वहां से निकले, सीधा इंद्रलोक गए भोग करने। इंद्रलोक में प्रवेश करने के लिए एक सुंदर अप्सरा का रूप धारण किया। उस सुंदर रूप को देखकर इंद्रदेव आकर्षित होकर उनका भोग किए। और उस समय जो पुत्र उत्पन्न हुआ उनका नाम बन गया सुग्रीव और उनका नाम बन गया वाली। अब जब अरुणास लौट के आए तो सूर्यदेव ने कहा, अरे कहाँ गए थे भाई? तो बोले, मैं तो गया था इंद्रलोक, सोचा कि भोग करूंगा, लेकिन ठीक विपरीत हुआ। और उन्होंने पूरा वृत्तांत बता दिया कैसे इंद्रदेव ने उनके साथ भोग किया जब उन्होंने अप्सरा का रूप धारण किया, उनके रूप से आकर्षित होकर। तो सूर्यदेव इस, इसको सुनकर बोले, अरे मैं भी उस रूप को देखना चाहता हूं। तो अरुणस ने फिर वो रूप जब धारण किया, फिर सूर्यदेव ने उनके साथ भोग किया और तब ये जो पुत्र पैदा हुए वो हैं सुग्रीव। तो इसलिए सूर्यदेव के पुत्र बने सुग्रीव और इंद्र के पुत्र बने वाली। और हम देखते हैं जब वाली और सुग्रीव में जब घनिष्ठ युद्ध हुआ तो पिता सूर्यदेव को बड़ी चिंता थी कि कैसे इसका संरक्षण होगा। तो हनुमान जी के साथ ये संबंध कैसे रखता है, क्योंकि हनुमान जी की शिक्षा का जब समय आया तो केशरी महाराज सोच रहे थे कि इनका किस प्रकार से हम शिक्षा प्रदान करेंगे। इतने विद्वान हैं, इतने कुशाग्र बुद्धि वाले हैं कि क्षण भर में सब कुछ याद कर लेते हैं, सब कुछ स्मरण हो जाता है। इनकी इतनी तीव्र बुद्धि को कौन नियोजित करेगा और कौन इनके शिक्षक बनने के योग्य बनेगा। किसी ने उनको कहा कि केवल एकमात्र व्यक्ति हैं पूरे ब्रह्मांड में जो ऐसे तेजस्वी बुद्धिमान व्यक्ति को शिक्षा देने में सक्षम होंगे। वो कौन? सूर्य नारायण, सूर्यदेव। तो इस सुझाव को लेकर केशरी जी ने हनुमान जी को सूर्यदेव के अधीन शिक्षा के कार्य में लगा दिया।
और वो शिक्षा भी कैसे लेते थे? सूर्यदेव ने विचार किया कि ये इतना बुद्धिमान व्यक्ति है कि सामान्यतया मैं इसको शिक्षा नहीं दे सकता। सूर्यदेव ने कह दिया हनुमान जी को कि देखिए, आप मेरे पास शिक्षा के लिए आए हो, मैं तो क्षण भर के लिए रुकता नहीं, मैं तो निरंतर चलायमान रहता हूँ अपने रथ पर। अगर आप चलते चलते उल्टी दिशा में चलते हुए अगर आप मुझसे शिक्षा ले पाओगे तो मैं शिक्षा देने के लिए तैयार हूँ। हनुमान जी तुरंत तैयार हो गए। तो रथ यूँ सीधी दिशा में चलता था, हनुमान जी रथ और अपने गुरु सूर्य नारायण को देखते हुए पीछे चलते हुए चलते थे। और इस प्रकार सूर्य नारायण की परिक्रमा के समय संपूर्ण वेदों का ज्ञान हनुमान जी ने प्राप्त किया। और अपने गुरु से ये ज्ञान सुनकर, समझकर, उसका आंतरिकरण करके हनुमान जी इतने कृतार्थ हुए कि उन्होंने अपने गुरु सूर्यदेव को कहा, अब हमारी शिक्षा संपन्न हुई, हम आपके लिए कोई गुरु दक्षिणा प्रदान करना चाहते हैं, कोई सप्रेम भेंट देना चाहते हैं, कृतज्ञता से अभिभूत होकर। इसको सुनकर सूर्य नारायण ने कहा, देखिए, मैं तो आपसे कुछ नहीं प्राप्त करना चाहता, लेकिन अगर आप मुझे कुछ देना ही चाहते हो, कृतज्ञता पूर्वक कोई भेंट स्वरूप समर्पित करना चाहते हो, तो हमारी एक ही इच्छा है कि मैं निरंतर अपने पुत्र सुग्रीव के विषय में चिंतित रहता हूँ, क्योंकि उसका भाई वाली बड़ा ही शक्तिशाली है और पता नहीं आरंभ से ही दोनों के बीच कलह लगा रहता है और वाली इतना शक्तिशाली है कहीं उसका नाश न कर दे। तो मैं अपने पुत्र सुग्रीव की सुरक्षा, उसके भविष्य, उसके देखरेख के विषय में चिंतित रहता हूँ और सोचता हूँ कोई ऐसा शक्तिशाली व्यक्ति उनके मित्र के रूप में प्राप्त हो जो न केवल मित्र हो, सुहृद हो, शुभचिंतक हो, हितैषी हो, लेकिन साथ-साथ उनको निर्णय लेने में उचित ज्ञान और दिशा भी दे। और इसलिए ऐसे हितैषी और मंत्री कौन हो सकते हैं, मैं सोच रहा हूँ। आपके गुणों को देखकर, आपकी शक्ति को देखकर, आपके निर्मल हृदय को देखकर मुझे लगता है कि अगर आप सुग्रीव को अपना मित्र मानकर निरंतर उनके साथ रहो, उनका संरक्षण करो, तो मैं इससे बड़ा ही कृतज्ञ हो जाऊँगा।
अपने गुरु को संतुष्ट करने की इच्छा से हनुमान जी इतने भौतिक, राजनैतिक, विद्या के दृष्टिकोण से, वाकपटुता के दृष्टिकोण से, शारीरिक शक्ति के दृष्टिकोण से, हर प्रकार के दृष्टिकोण से शक्तिशाली और अत्यंत सौभाग्यशाली होते हुए, अत्यंत सुयोग्य होते हुए उन्होंने अपने गुरु सूर्य देव के आदेशानुसार उनके आदेश, उनकी इच्छा को ही अपने जीवन का आधार मानकर अपने हर इच्छा को उस सीमा के अंतर्गत बाँध लिया। आज भारत के कोने-कोने में जब कोई व्यक्ति किसी पुराने जमाने के जिम इत्यादि में जाए, जहाँ पर लोग कुश्ती करते हैं, कसरत करते हैं, या जहाँ पर लोग वेट्स इत्यादि उठाते हैं वेट लिफ्टिंग के लिए, जिम वगैरह में, वहाँ पर कई बार हनुमान जी का चित्र रहता है, क्योंकि लोग हनुमान जी के शारीरिक बल के विषय में और पराक्रम के विषय में तो पूर्णतः अवगत हैं, लेकिन इस संदर्भ में लोग इतना अधिक चिंतन नहीं किए कि हनुमान जी का सबसे बड़ा बल उनका शारीरिक और आक्रामक और परिक्रमक और परिक्रम प्रदर्शन करने, पराक्रम प्रदर्शन करने वाला बल नहीं, अन्यथा उनकी नम्रता थी, उनकी स्वामी भक्ति थी, उनकी गुरु भक्ति थी, और वो अपने गुरु के वचनों के अनुसार इतने अनुशासनबद्ध बने कि जीवन पर्यंत हर परिस्थिति में वो सुग्रीव का साथ देते रहे। इस प्रकार दासों के दास बनना उन्होंने आरंभ से ही सीख लिया था। उस दासों के दास भाव में रहने के लिए तैयार थे। इसीलिए हनुमान जी श्री रामचंद्र जी को इतने प्रिय बने। इसीलिए ये वर्णन आता है कि रामचंद्र जी ने जब राम और लक्ष्मण हनुमान जी और सुग्रीव इत्यादि को मिले और उस समय यह तय हुआ कि संपूर्ण वानर सेना को विविध स्थानों में भेजा जाएगा, जिससे कि वो सीता देवी को ढूंढ सकें। उस समय उत्तर दिशा में, पूर्व दिशा में, पश्चिम दिशा में अलग-अलग लोगों को भेजा गया सुग्रीव के द्वारा। लेकिन दक्षिण की पार्टी हनुमान जी, अंगद और जाम्बवान को दी गई। और उस समय रामचंद्र जी हनुमान जी को बुलाकर कहते हैं, ददौ तस्य ततः प्रीत स्वानाम अंकोभिशोभित अंगुल्यम अभिजानानाम राजपुत्र परंतप। कहते हैं, बड़े प्रेम से, बहुत स्नेह भाव से, स्वानाम अंकोपशोभितम, रामचंद्र जी ने अपने उंगलियों की अंगूठी निकाली और उस अंगूठी को निकालकर अंगुल्यम अभिजाना नाम, और वो अंगुली, वो अंगूठी जो निरंतर उनके अंगुली में रहती थी और जिसके विषय में सीता भली भांति जानती थी, राजपुत्र्य परंतप, और उस अंगूठी को रामचंद्र जी ने हनुमान जी को भेंट स्वरूप दिया और कहा, जब सीता देवी को मिलोगे तब ये अंगूठी उन्हें प्रस्तुत करना। सीता देवी तुरंत समझ, समझ जाएगी कि आप मेरे दूत हो। तो तब रामचंद्र जी ने हनुमान जी को ये अंगूठी दी, क्योंकि रामचंद्र जी जानते थे कि अगर इस मिशन को कोई सफल कर पाएगा तो वो केवल हनुमान जी। अब वर्णन आता है कि उस अंगूठी को लेकर जब अंगद, जाम्बवान और बाकी वानर जो दक्षिण दिशा में जा रहे थे चले, तो संपत्ति ने उनको एक दिशा दिखा दी थी कि किस दिशा में चलना है। और जब वो एक स्थान पर आए तो वो समझ गए कि हम लोग कुछ समझ नहीं पा रहे, जाना है तो किस दिशा में जाना है। तो संपत्ति के मिलने से पूर्व।